नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Abhi Creations में। दोस्तों, आज मैं देवघर कॉलेज आया हूँ, जो कि श्रावणी मेला में यहाँ पे भी काफ़ी भीड़ लगा हुआ रहता है। तो मैंने देखा कि यहाँ पे क्या कुछ तैयारी है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए मैं पूरा आपको दिखाऊंगा। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये जगह पे आप लोग ठहरे हैं या नहीं, इधर आप लोगों को आने का मौका मिला है या नहीं। अभी ये जो फील्ड दिख रहा है, श्रावणी मेला में ये फील्ड काफ़ी भरा हुआ रहता है और ये देवघर कॉलेज है। और बेसिकली मैं एक चीज़ बता दूं कि मैं भी इस कॉलेज से ही पास आउट हूं। तो यहाँ पे बहुत सारे चीज़ जो होता है पंडाल वगैरह बना हुआ रहता था, तो इस बार मुझे वो सारी चीज़ देखने को नहीं मिला। मैं भी हो सकता है कि इस बार जो है मेला यहाँ पे देवघर कॉलेज में टेंट की क्या व्यवस्था है वो तो आप देख ही रहे हैं कि यहाँ पे कुछ नहीं बना हुआ है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ रहता है, दुकानें भी लगे हुए रहते हैं। लेकिन इस बार हम यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बैरिकेड किया गया है, शायद इसके अंदर इस बार अंदर आने के लिए नहीं दिया जाएगा, ना ही दुकानदारी लगेगा। बेसिकली पहले बहुत ज़्यादा भीड़ लगता था, तो मैं एक दो दिन और बाद जाऊंगा और दिखाऊंगा कि क्या यहाँ पे दुकानें लगा है या नहीं। ये तो पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी दुकान रहता था, जैसे कि लोहा का दुकान होगा, फल का दुकान और भी होटल वगैरह बहुत सारे यहाँ पे रहता था, क्योंकि बहुत भीड़ लगा हुआ रहता है। ये सब फील्ड में पूरा आपका पंडाल बना हुआ रहता था, लेकिन इस बार देखने को नहीं मिला है। तो चलिए आगे धीरे धीरे चलते हैं और कहाँ पे क्या क्या कुछ है वो देखने को मिलेगा। बेसिकली देवघर कॉलेज में कुछ तो कुछ व्यवस्था ऐसा होगा ज़रूर, अभी भले नहीं किया हुआ, लेकिन पाँच छः दिन के अंदर शुरुआत हो जाएगा, ऐसा ज़रूर यहाँ पे कुछ देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो अभी हम लोग ये आ, बाहर निकलेंगे और इधर से हम लोग जाएंगे अभी नंदन पहाड़, और हम आपको दिखाएंगे कि नंदन पहाड़ में क्या कुछ तैयारियां चल रहा है, क्योंकि बेसिकली नंदन पहाड़ से आगे तक तैयारियां चलती है, जो कि आप देखोगे तो पता चलेगा। अभी हम लोग यहाँ से देवघर कॉलेज से निकलें और जटाई मोड़ तरफ जाएंगे, क्योंकि जो लाइनिंग लगती है जटाई मोड़ तरफ से, जैसे कि ये देख सकते हैं, ये अभी हम लोग जा रहे हैं जटाई मोड़ की ओर, ठीक है, देवघर कॉलेज से। यहाँ पे भी काफ़ी भीड़ रहता है देवघर कॉलेज में, और वैसे भी लगेगा भी, आप देखिएगा, भले अभी दुकान नहीं बना है, एक दो दिन में वहाँ पे तैयार हो जाता दुकान, ठीक है। तो ये देखिए, ये रास्ते में जो आप देख रहे हैं, ये रास्ते भी काफ़ी भीड़ रहता है, लेकिन अभी आपको बहुत ही खाली नज़र आ रहा है। जितनी भी गाड़ियाँ वगैरह आते हैं, फोर व्हीलर टू व्हीलर, तो इधर से ही अंदर जा सकते हैं, अदरवाइज़ उधर से तो जाना मुश्किल है। जो मैं आपको दिखा रहा था कवरिया पथ, ये रोड जो है काफ़ी उस समय चालू रहता है, बस वगैरह इधर से निकलते हैं, ठीक है। ये जटाई मोड़ है, और अगर हम लोग इधर लेफ्ट साइड जाएंगे तो सीधे बाबा बैद्यनाथ धाम जाएंगे, लेकिन मुझे आपको दिखाना है कि किधर से कांवरिया आते हैं। ये जो लाइनिंग रहते हैं इधर से काफ़ी भीड़ लगा हुआ रहता है, ये जो हम लोग अभी जा रहे हैं, ठीक है, ये लाइन में आपको काफ़ी भीड़ देखने को मिलेगा और लाइन लगा हुआ रहता है। इधर अभी कुछ तैयारी ज़्यादा नहीं हुआ है, धीरे धीरे तैयारी होगा। तो ये जटाई मोड़ से अभी हम लोग सीधा जाएंगे कहाँ पे, आ, नंदन पहाड़, ठीक है। ये रास्ता ही नंदन पहाड़ की ओर जाती है। आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ये हमारा बरमसिया वाला रोड है, तो क्या आए इसी तरह से लाइन जाते हैं, आप लोग ज़रूर बताइएगा अगर आप लोग आए होंगे तो। मेरे ख्याल से, क्योंकि जटाई मोड़ तक तो मुझे पता था कि सीधा बाबा बैद्यनाथ धाम से जटाई मोड़ तक लगती है, लेकिन ये जो हमारा नंदन पहाड़ है, नंदन पहाड़ से कहाँ से लाइनिंग लगती है, आ, ये मेन रोड किधर से क्रॉस करता है वो नहीं पता है। बेसिकली जहाँ तक मुझे पता है कि ये रास्ते पे ही साइड से ही लाते होंगे मेरे ख्याल से, ठीक है। लेकिन आगे हम लोग चलते हैं, आपको हम वहाँ पे दिखाएंगे जो नंदन पहाड़ है। नंदन पहाड़ में अभी क्या कुछ तैयारी हुआ है। बेसिकली नंदन पहाड़ में आपको मैंने एक बार वीडियो दिखाया था, कुछ तैयारी नहीं चला था क्योंकि एक गोलंबर बना हुआ था, चारों तरफ से क्या कर रहा था, घुमाया जा रहा था, ठीक है, ताकि जो कंवरिया की भीड़ है कम की जाए और ला-, लंबी लाइनिंग होने से तो काफ़ी ज़्यादा कंवरिया आ सकते हैं। तो इसलिए हम लोग अभी नंदन पहाड़ जाएंगे और वहाँ पे देखेंगे। तो ये हम लोग धीरे-धीरे रास्ते से बढ़ रहे हैं और ज़्यादा में ज़्यादा दूर नहीं है, लगभग यहाँ से हमारा जटाई मोड़ से लगभग डेढ़ या दो किलोमीटर पड़ता है, ठीक है। लेकिन सावन में आपको ज़्यादा पड़ जाएगा क्योंकि सावन में बहुत घुमाया जाता है कंवरिया को। तो जितना आप सुल्तानगंज से देवघर आने में आपको जितना समय नहीं लगता होगा, उससे ज़्यादा समय आपको बोल सकते हैं कि आपको दर्शन करने में लगेगा, क्योंकि भीड़ इतनी हो जाती है कि लंबी कतारें हो जाती है और धीरे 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 करके दर्शन होता है बाबा का और निकलते हैं, ठीक है। अभी देख सके हम लोग घुस सके घुस गए हैं ये नंदन पहाड़ की गली में और धीरे धीरे हम लोग आगे चलेंगे और उसके बाद मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि कैसे क्या कुछ तैयारी हो रहा है, ठीक है। फाइनली दोस्तों हम लोग नंदन पहाड़ आ गए हैं और यहाँ पे एक चीज़ हमको देखने को मिल रहा है कि ये काफ़ी जो सड़कें हैं इसको पक्की कर दिया गया और दोनों साइड देख सकते हैं ये बांस वगैरह बांध दिया गया। अब मुझे लग रहा है कि हाँ यही पथ है जो जिधर से हमारे कंवरिया भाई सब आएंगे और बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर जाएंगे दर्शन करने के लिए। मैं सबसे पहले राइट साइड वाले रोड पे जाऊंगा जो कि गोलंबर कहाँ पे घुमाया जाता है वो मैं आपको दिखाऊंगा। ये रोड जो है सीधे हम लोग अभी आ, ये बोल सकते हैं नंदन पहाड़ की जो गोलंबर बना हुआ चारों तरफ से जो घुमाया जाता है वो वहाँ पे जाएंगे, ठीक है। तो इधर से ही लाइनिंग आपको लगाया जाएगा, इधर भी बांस वगैरह पूरा बांधा जाएगा, वो आपको आ, मैं फिर दिखाऊंगा कभी किसी दिन अगर तैयारी हो गया। फ़िलहाल मैं देखता हूँ कि ये जो गोलंबर बना हुआ है इधर क्या व्यवस्था है, क्या मतलब कि शेड बना हुआ है यात्रियों के लिए या नहीं, वो दिखते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें काफ़ी सेट बना हुआ रहता था शायद पिछले सावन में, आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और इसमें काफ़ी घुमाया जाता है, देख सकते हैं। मैंने देखा था कि काफ़ी इधर भीड़ भाड़ लगता था और ये नहीं पता है कि सेट वगैरह था कि नहीं, मुझे ख्याल नहीं है, आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और ये हमारा नंदन पहाड़ का है और ये हम लोग सीधे ये रोड में जा रहे हैं और मैं भी कहीं कहीं ना कहीं काम ज़रूर स्टार्ट हुआ होगा। और आपको एक तालाब भी मिलेगा जो कि आगे हम लोग जाएंगे तो मिलेगा। देखिए ये सब मेरे ख्याल से देखिए बना रहा है ना, अभी बन रहा है, ठीक है। ये जो टूट फूट हो गया है रोड वगैरह, इसको देखिए बनाए बनाया जा रहा है, मतलब कि इधर से कांवरिया के लिए शेड भी बनाया जाएगा और साथ ही ये बैठने के लिए, रेस्ट करने के लिए जो दे रहा है, ये भी पूरा अच्छी तरीके से मरम्मत किया जाएगा, ठीक है। और ये देख सकते हैं लगभग आपको एक डेढ़ किलोमीटर तो इसी में घुमा दिया जाएगा। काफ़ी लंबी कतारें होने की वजह से यहाँ पे आपको घुमा के रखेगा ताकि भीड़ ज़्यादा ना हो, ठीक है। और ये हमारा देख सकते हैं एक आगे आपको तालाब मिल रहा है और ये नंदन पहाड़ का तालाब है। और अगर आप लोग इधर से क्रॉस किए होंगे, अगर आपको कभी लंबी लाइनों का सामना करना पड़ा होगा तो ज़रूर आप ये जगह पहुँचे होंगे। अगर लंबी कतारों का अगर सामना नहीं करना पड़ा होगा तो शायद आप यहाँ नहीं आए आए होंगे, ठीक है। तो वैसे मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को ये जगह आप लोग पूजा करके देखें, ना कि पूजा करने के लिए आए तभी देखें, क्योंकि काफ़ी लंबी कतारें होंगे तो बहुत लेट लगेगा आपको। और ये देख सकते हैं तालाब है और यहाँ पे उस टाइम में काफ़ी नाव वगैरह चलता है, आप इंजॉय ले सकते हैं नाव वगैरह का। और ये दे, देख सकते हैं इधर मेरा पहाड़ है, आप ऊपर में पार्क बना हुआ है, एकदम आराम से आप पार्क में घूम सकते हैं। घूमने के लिए बहुत सारे चीज़ें हैं और खेलने के लिए बच्चों के लिए भी ये व्यवस्था है, झूला वगैरह है, भूत घर है और फिर बोल सकते हैं तारा माची है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप आगे देखोगे, ठीक है। अब देखिए ये रोड जो है हमारा पूरा सीधा, अब जो जहाँ से हम लोग एंट्री किए थे वहीं हम लोग पहुँचने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए धीरे धीरे हम लोग चल रहे हैं क्योंकि आपको दिखाना भी है। ये पीछे सी कर दिया गया है, पूरा था नहीं सही से, इसको सही किया गया है और आसपास भी सफाई किया जा रहा है, देख सकते हैं। और इसमें पूरे में पंडाल लगता है, ठीक है। और लगना भी चाहिए क्योंकि इतना धूप में खड़ा रहना या तो बारिश में पॉसिबल नहीं है। अगर कहीं पे लाइन लगा रहे हैं कांवरिया को तो उनको तो व्यवस्था देना चाहिए, तो ज़रूर इसमें लगेगा। और मैं दिखाऊंगा, अगर लग लग जाएगा तो मैं ज़रूर इसमें आपको दिखाऊंगा कि क्या इसमें पंडाल वगैरह बना है या नहीं, वो सारी चीज़ हम दिखाएंगे। साथ में यहाँ पे सेवा के लिए भी बहुत सारे शिविर लगाए जाते हैं, ऐसे ही फ्री में आपको पानी वगैरह मिलेगा, खाने के लिए कुछ भोज्य पदार्थ भी मिलेगा, ठीक है, जो फल वगैरह।
तो अभी फुल फ़िलहाल कुछ यहाँ पे नहीं दिख रहा है, लेकिन हाँ जो हमारे बीएड कॉलेज तक जो जाते हैं उस रास्ते को बहुत अच्छे तरीके से तैयार किया जा रहा है। जैसे कि आप लोगों ने सुना होगा बेला बगान नाम, ठीक है। तो अभी हम लोग जैसे ही यहाँ से निकलेंगे उसके बाद हम आपको बेला बगान की ओर ले जाएंगे और वहाँ पे मैंने देखा कि पूरा जो है पंडाल वगैरह बन रहा था, ठीक है, वो भी आपको देखने को भी मिलेगा। तो फाइनली हम लोग जहाँ से शुरू किए थे वहीं पे हम लोग एंड करते हैं, देख सकते हैं। और यहाँ से हम लोग अब राइट लेंगे और नीचे उतरेंगे, ठीक है। आगे जाके हम लोग घूमे थे तो ये पूरा आपको घूमना पड़ेगा जितना हम अभी घूमे, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग राइट लेंगे और सीधा हम लोग बेला बगान की ओर बढ़ेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा। बेसिकली यहाँ पे सीढ़ी बना हुआ था इसलिए कैमरा सेक हो जा रहा है। और यहाँ पे पार्किंग एरिया अगर आप घूमना चाहते हैं आ, हमारा नंदन पार्क, तो यहाँ पे पार्किंग वगैरह गाड़ी वगैरह फोर व्हीलर कुछ भी लगा सकते हैं, ठीक है। आ, अब देखिए यहाँ पे काफ़ी ये पूरा पार्किंग है फोर व्हीलर के लिए और उधर जो था टू व्हीलर के लिए था, ठीक है। अब मैं आपको बेला बगान की ओर ले चलता हूँ और दिखाता हूँ क्या तैयारी चल रहा है। तो ये देख सकते हैं ये पूरा पंडाल जो बन रहा है, यहाँ से ये ये लाइनिंग, इसमें काफ़ी लाइनिंग लग लगना पड़ेगा आपको। और ये बेला बगान की ओर जा रहा है। तो यहाँ देख सकते हैं पूरा अभी काम चल रहा है, पूरा पंडाल बनेगा, दोनों साइड से अभी घेराव कर दिया जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे कुछ एक मंदिर हमको दिखा, ठीक है। और ये पूरा आपको अंत तक चलते रहेंगे, जब तक बेला बगान नहीं पहुँचेंगे तब तक आपको पूरा ये पंडाल आपको मिलता रहेगा। हाँ, और ऊपर भी शायद छावनी भी हो जाता है, जैसे मैंने बताया ना, बारिश में या तो अगर धूप का मौसम हुआ तो काफ़ी परेशान हो जाते हैं कांवरिया, तो उनकी थोड़ा सा देख रेख के लिए इसको किया जाता है ताकि दिक्कतें ना हो। और साथ साथ बीच बीच में कहीं कहीं शिविर भी लगाया जाता है जो कि आपको फ्री फ्री में पानी वगैरह मिलेगा। वैसे हम हम लोगों के कॉलेज की तरफ से भी बहुत सेवाएं होती है, बेला बगान हो या तिवारी चौक हो या फिर आपका बोल सकते हैं चटाई मोड़ है, हर जगह स्टूडेंट वगैरह का एक टीम बनाया जाता है कॉलेज के थ्रू से, और जितने भी हो वो सेवा करते हैं। बहुत बार हम लोग भी किए हैं कॉलेज की तरफ से, स्कूल के तरफ से। तो इस बार भी ऐसा ही माहौल है कि इस बार भी आपको बहुत सारे, जैसे कॉलेज हमारा देवघर कॉलेज की कुछ टीम पहुंचेंगे, सत्संग कॉलेज की टीम पहुंचेंगे, are Mitra plus two school की टीम पहुंचेंगे, आर एल सराफ स्कूल के कुछ टीम पहुंचेंगे जो सेवा करेंगे। हमें भी पर डे नहीं करे अलग बात है, लेकिन सोमवार के दिन तो हंड्रेड परसेंट है कि जितने भी कॉलेज स्कूल है कोशिश करते हैं कि वो आपको सेवा प्रदान करें। तो मैं आपको दिखाते जा रहा हूँ, ये हमारा आ, बेला बगान की ओर जा रहे हैं और बीएड कॉलेज भी इधर ही है। तो ये सारी चीज़ आपको आपको समझ में आ रहा है कि किस प्रकार से तैयारियां चल रहा है, ठीक है। तो अब मैं आपको और भी कोई भी चीज़ है तो मैं अगले वीडियो में दिखाऊंगा। तो तब तक आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना है और दोस्तों को भी सब्सक्राइब करवाना है। और जैसे मैंने आप ये अभी तो मैं आपको दिखाया कि कांवरिया के लिए क्या-क्या व्यवस्था कर रहे हैं। अब मैं आपको दिखाने वा-, दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में कि अगर आप फोर व्हीलर लेके आते हैं तो आप पार्किंग कहाँ लगाएंगे, अगर आप टू व्हीलर लेके आते हैं तो पार्किंग कहाँ लगाएंगे, वो सारी चीज़ में मैं आपको दिखाऊंगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। Thank you, bye.